नमस्ते दोस्तों, आज हम हिंदी नेट के पाठ्यक्रम में रखा गया इकाई नंबर तीन में साहित्य शास्त्र का जो भाग है, उसमें आई ए रिचर्ड क्या जो सिद्धांत है, मूल्य सिद्धांत, संप्रेषण सिद्धांत तथा काव्य भाषा सिद्धांत, ऐसे तीन सिद्धांत उसमें दिए गए हैं। तो उनमें से जो मूल्य सिद्धांत उनका पहला सिद्धांत है, वह हम आज देखने वाले हैं। तो चलिए ईवर आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड्स, ये उनका जो पूरा नाम है, अठारह से उन्नीस में उनका कार्यकाल रहा है। बीसवीं सदी के आलोचकों में यश और प्रभाव दोनों ही दृष्टियों से ईवर आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड का गौरवपूर्ण स्थान है। उनकी आलोचनात्मक कृतियों में मनोवैज्ञानिक दृष्टि का प्राधान्य पाया जाता है। वे सौंदर्य को वस्तुगत मानते हैं। उनके अनुसार सौंदर्य की स्थिति दर्शक के मन पर पड़ने वाले उसके प्रभाव में होती है। नई समीक्षा को सैद्धांतिक आधार प्रदान करने वाली आलोचकों में रिचर्ड अग्रणी माने जाते हैं। उन्होंने आलोचना शास्त्र को व्यवस्थित रूप या उनको व्यवस्थित रूप दिया है। आलोचना विषय कुछ मौखिक प्रश्नों पर अब तक विचार नहीं हुआ है, जैसे कोई कविता पढ़ने पर उसकी अनुभूति का मूल्य क्या है, एक अनुभूति दूसरी अनुभूति से श्रेष्ठ क्यों है, इन प्रश्नों पर उन्होंने विचार किया है। नई समीक्षा में कविता के विश्लेषण की जो पद्धति विकसित हुई है उसके लिए सैद्धांतिक आधार प्रस्तुत करने का श्रेय भी रिचर्ड को ही दिया जाता है। अमेरिका में न्यू क्रिटिसिज्म नामक आलोचना जो संप्रदाय का विकास इन्हीं से होता है। इलियट को छोड़कर कोई दूसरा प्रतिस्पर्धी इनका नहीं हो सकता। प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म, यह रचना उनकी अखंड कृति का एक आधार है, ऐसा हम कह सकते हैं। अब युगीन परिवेश में उन्होंने रिचर्ड का युग विज्ञान और भौतिकवादी जीवन दृष्टि के चरम जो उत्कर्ष या का युग था। कला के क्षेत्र में एक, एक और रूमिनी आलोचना का अभावबोध था। दूसरी ओर मैथ्यू आर्नोल्ड की जो सामाजिकता तथा मनोविज्ञान की जो अंतर्दृष्टि थी, जो सांस्कृतिक विकास में कविता को महत्वपूर्ण स्थान देती थी। तीसरी ओर कला कला के लिए या कविता कविता के लिए प्रवृत्ति में कला को जीवन से काट कर देखने की जो प्रकृति पर बल दिया था, विज्ञान के प्रभाव ने काव्य को महत्वहीन कर दिया था। टॉमस लव पिकॉक ने कहा था कि हमारे युग में कवि सभ्य समुदाय में अर्थ बर्ट है, वह अतीत में जीता है। उसके विचार, भाव, साहचर्य सभी बर्बट व्यवहारों से वियुक्त रीतियों और खंडित अंधविश्वासों से संबंधित है। उसकी बुद्धि की गति केकड़े की तरह पीछे की ओर है। पीकॉक के व्यंग्य की इस करारी चोट से कवि वर्ग ही नहीं, आलोचना वर्ग भी विचलित हो उठा। जो खतरा काव्य पर था, उसके बाद विज्ञान और काव्य के अपेक्षित महत्व और उपयोगिता पर लिखने की जो परंपरा सी चल पड़ी, शायद रिचर्ड के मन में पीकॉक की यह बात पक्की बैठी थी, इसीलिए वे बार बार विज्ञान का नाम लेते हैं, अपनी आलोचना पद्धति को भी वैज्ञानिक आधार पर प्रतिष्ठित करते हैं, परंतु मनोविज्ञान मनोविज्ञान विज्ञान नहीं है। मनोविज्ञान में कारण कार्य की व्याप्ति सदा नहीं रहती। जैसे गुलाब का फूल देखने पर आदमी के मन में एक ही प्रतिक्रिया हो, यह संभव नहीं। उसी तरह शास्त्रीय संगीत का तान सुनकर कोई झूम उठता है तो कोई ऊँघने लगता है। अब जो पाश्चात्य आलोचना के क्षेत्र में आई ए रिचर्ड्स, ईवर आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड्स का ऐसा नाम है जिसमें अपनी मौलिक प्रतिभा, चिंतन और अपनी विद्वता का जो परिचय दिया है और पूरे पूरे देश, पश्चिमी देशों में ही नहीं पूरे विश्व में ये उन्होंने प्रसिद्धि पाई है। आलोचना के क्षेत्र में मनोविज्ञान पर आधारित अपनी दृष्टिकोण एवं अपने सिद्धांतों के द्वारा उन्होंने विश्व फलक पर अपनी प्रतिष्ठा कायम की है। नई समीक्षा के प्रवर्तक रहे हैं और मनोवैज्ञानिक विवेचना द्वारा पाश्चात्य समीक्षा को एक नूतन दृष्टि प्रदान की है। अब उनका जो मूल्य सिद्धांत है, मूल्य सिद्धांत को हम देखेंगे। उनकी जो रिचर्ड के मूल्य सिद्धांत, थ्योरी ऑफ वैल्यू की मूल्य मान्यता जो है, उसके कुछ बिंदुओं को हमको देखना आवश्यक है। उसमें उन्होंने कहा है कि काव्य संबंधी जो उनकी मान्यता है, रिचर्ड काव्य ऐसी कोई भी वस्तु मूल्यवान है जो समान या महत्वपूर्ण इच्छा को कुंठित किए बिना किसी इच्छा को तुष्ट करती है। मूल्य और मूल्य की अनुभूति पर्याय है। मानव मन में आवेगों का तंत्र है। चेतना अवस्था में आवेगों की उत्पत्ति चलती रहती है। आवेग दो प्रकार के होते हैं, प्रवृत्तिमूलक आवेग और दूसरी निवृत्तिमूलक आवेग। जो हमारे प्रवृत्तिमूलक आवेगों को संतुष्ट करता है वही हमारे लिए मूल्यवान है। साहित्य का मूल्य हमारे उद्वेगों, आवेगों में संगति और संतुलन स्थापित करने में निहित होती है। वह काव्य और भी मूल्यवान है जो ऐसी आकांक्षाओं को तुष्ट करती है जिनसे कम से कम वर्तियाँ शुद्ध होती है। आवेगों की विश्रांति में ही काव्य की महत्ता मूल्यवता है। आवेगों के सामंजस्य पर आधारित सौंदर्य की अनुभूति मूल्यवान होती है। काव्य कला के सर्वोत्तम रूप प्रदान करने के लिए कवि की मनोवैज्ञानिक अनुभूति के मूल्य की स्थापना सामाजिक दृष्टि से हितकारी होनी चाहिए। काव्य में भाव उत्तेजक भाषा के विशिष्ट प्रयोग से उसके भीतर का परस्पर विरोधी आवेग का जो सामंजस्य यथावत बना रहता है, उसमें मूल्यवान सौंदर्य अनुभूति की आ, की जाती है। यही मनोवैज्ञानिक काव्य मूल्य है। अब रिचर्ड के मूल्य सिद्धांत की मान्यता की जो व्याख्या उन्होंने की है वह हम देखेंगे। मूल्य यानी मूल जो मूलतः अर्थशास्त्र यूँ कहें कि राजनीतिक अर्थव्यवस्था का शब्द है, किंतु इसका क्षेत्र विस्तार हो गया है। अर्थशास्त्र से उसका प्रवेश दर्शन शास्त्र में हुआ, फिर मनोविज्ञान में और मनोविज्ञान से साहित्य में। मूल्य की सामान्य परिभाषा यह है कि मूल्य किसी वस्तु का वह धर्म गुण है जिसमें उसका परिशसन अथवा रुचि निहित हो। अर्थात कोई भी वस्तु यदि हमें रुचिकर प्रतीत होती है या पसंद आती है तो हमारे लिए मूल्यवान है। रिचर्ड ने अपनी विश्वविख्यात कृति प्रिंसिपल में मूल्य की परिभाषा दी है। उन्होंने तीन प्रकार की परिभाषा दी है, जिसमें कोई भी वस्तु जो इच्छा को संतुष्ट करती है मूल्यवान है। पहली। दूसरी, विभिन्न जटिल रूपों में भावना और इच्छा की संतुष्टि की क्षमता मूल्य है। तीसरी, ऐसी कोई भी वस्तु मूल्यवान है जो समान या अधिक महत्वपूर्ण इच्छा को कुंठित किए इच्छा को संतुष्ट करती है। ठीक है, अब तीन प्रकार की जो परिभाषा उन्होंने दी है, उन परिभाषाओं का जो सार है, जिस वस्तु में हमारी अधिक से अधिक इच्छाओं की संतुष्टि हो सकती है वह सर्वाधिक मूल्यवान है, ऐसा हम कह सकते हैं। डॉक्टर देवेंद्रनाथ शर्मा रिचर्ड के मूल्य संबंधी जो परिभाषा की आलोचना करते हुए लिखते हैं कि इसका अनिवार्य निष्कर्ष यह है कि जो वस्तुता इच्छा पूर्ति में साधक नहीं है, वे मूल्यहीन हैं। इस दृष्टि से जो अच्छी और बुरी इच्छाओं में कोई भेद नहीं रह जाता, देवालय और मदिरालय जाने का महत्व समान है, इसलिए रिचर्ड की दृष्टि में नैतिकता सिर्फ दुनियादारी है और आचार संहिता इष्ट सिद्धि की सामान्य जो व्यवस्था की अभिव्यक्ति है। रिचर्ड के मूल्य सिद्धांत की यह स्थापना है कि मूल्य और मूल्य की अनुभूति में कोई अंतर नहीं, दोनों पर्याय है, यही मूल्य की मनोवैज्ञानिक धारणा है। इसी आधार पर मूल्य सिद्धांत की प्रतिष्ठा हुई है। रिचर्ड कहते हैं कि मूल्य अनेक प्रकार के हो सकते हैं, जिसमें आर्थिक, नैतिक, धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक आदि। मूल्य सिद्धांत के अंतर्गत रिचर्ड मानव मन की क्रियाओं और प्रतिक्रियाओं की जो मीमांसा करते हुए मानव मन को आवेगों का तंत्र बताते हैं और कहते हैं कि आवेगों की उत्पत्ति कभी अवरुद्ध नहीं होती, चेतनावस्था में आवेगों की जो उत्पत्ति सदैव चलते रहती है। रिचर्ड ने आवेगों को दो वर्गों में रखा है, प्रवृत्तिमूलक इच्छा आवेग और निवृत्तिमूलक द्वेष आवेग। करुणा, प्रेम जैसे आवेग प्रवृत्तिमूलक होते हैं, जबकि भय, द्वेष जैसे आवेग निवृत्तिमूलक होते हैं। रिचर्ड की दृष्टि में कुछ आवेग ऐसे होते हैं जो एक दूसरे से भिन्न होने पर भी परस्पर अनुकूल होते हैं, जैसे हर्ष और विस्मय। जबकि कुछ आवेग एक दूसरे से भिन्न भी होते हैं और परस्पर विरोधी भी, जैसे करुणा और भय। रिचर्ड आवेगों में सामंजस्य को महत्वपूर्ण स्थान या जो मूल्यवान बताते हैं, क्योंकि सामंजस्य में सौंदर्य अनुभूति की की जा सकती है। रिचर्ड के अनुसार जो हमारे प्रवृत्तिमूलक आवेगों को संतुष्ट करता है वही हमारे लिए मूल्यवान है। रिचर्ड का मूल्य सिद्धांत इच्छाओं की संतुष्टि पर आधारित है। रिचर्ड का मूल्य सिद्धांत किस पर आधारित है? इच्छाओं की संतुष्टि पर। साहित्य का मूल्य हमारे आवेगों में संगति और संतुलन स्थापित करने में निहित होती है। रिचर्ड कहते हैं कि परस्पर विरोधी आवेग और संघर्ष संघर्षरत होकर एक दूसरे की संतुष्टि में बाधक बनकर एक दूसरे की निराशा का कारण बन जाते हैं। जो व्यक्ति समाज के लिए हानिकारक है, परस्पर विरोधी आवेगों में सामंजस्य संतुलन आवश्यक है। रिचर्ड इस प्रकार का संतुलन और समन्वय कला का गुण मानते हैं। रिचर्ड की दृष्टि में वह काव्य और भी महत्वपूर्ण और मूल्यवान है जो ऐसी आकांक्षाओं को संतुष्ट करती है जिससे कम से कम वृत्तियाँ होती है। रिचर्ड की दृष्टि में वह संतुलन और सामंजस्य श्रेष्ठ है जिनमें मानवीय संभावनाएं कम से कम नष्ट होती है। रिचर्ड के अनुसार यह संतुलन और सामंजस्य दो रूपों में घटित होता है, पहला अलगाव या अपवर्जन के, दूसरा समाहार या समावेशन के द्वारा। अलगाव के अनुसार अधिकाधिक विरोधी तथा अनुकूल जो आवेगों का अलग कर सीमित आवेगों में जो सामंजस्य स्थापित किया जाता है। इस आधार पर कविता के भी दो रूप हो जाते हैं, एक अपवर्जी या बहिर्वेशी कविता, समावेशी या अंतर्वेशी कविता। रिचर्ड के अनुसार दूसरे प्रकार का सामंजस्य या दूसरे प्रकार की कविता अधिक मूल्यवान होती है। रिचर्ड के आवेगों की विश्रांति में काव्य की जो मूल्यवता स्वीकार करते हैं, रिचर्ड के अनुसार कवि की सुगठित, सुव्यवस्थित, समन्वित, संतुलित मनस्थिति से उद्भूत कला भावक के मनस्थिति को उसी रंग में रंग देती है और आवेगों के संघर्ष की विरति से भावक को परम शांति और विश्रांति की अनुभूति होती है। रिचर्ड ने संतुलन के कार्य को सीनेस्थीसिस कहा है। उनका विचार है कि सीनेस्थीसिस ताजगी देती है, थकान नहीं। डॉक्टर जो भगीरथ मिश्रा ने लिखा है कि इस दृष्टि से रिचर्ड के मूल्य सिद्धांत को सीनेस्थीसिस का सामंजस्य या संतुलन का सिद्धांत भी कहा जा सकता है। मूल्य सिद्धांत के अंतर्गत रिचर्ड का यह मान्यता जो प्रतिपादित करते हैं कि कोई भी सामंजस्य हो, फिर भी वह क्षणिक भी क्यों न हो। इसमें हमें सौंदर्य अनुभूति पाते हैं। रिचर्ड एक उदाहरण देते हुए कहते हैं कि मूर्ख के संग रात छेल संग एक घड़ी, अर्थात अरसिक के साथ रात भर में जो आनंद नहीं मिलता वह रसिक या छेल के साथ एक घड़ी में मिल जाता है। रिचर्ड कला को एकान एकांतिक अथवा एकांगी नहीं मानते। काव्य और कलाएँ मानव के अन्य व्यापारों से संबंध जो उनसे भिन्न नहीं, किसी भी मानव क्रिया का मूल्य इस तथ्य से निर्धारित होता है कि वह किस हद तक मानव मनोवेगों में संतुलन, सामंजस्य या व्यवस्था उत्पन्न करने में समर्थ है। निसंदेह इस दृष्टि से काव्य और कला सृजना मूल्यवान मानव क्रियाएँ हैं। रिचर्ड के जो मतानुसार कलाएँ संप्रेषणात्मक क्रियाओं का सर्वोत्तम रूप होती है और उन्होंने कहा है कि मनोवैज्ञानिक अनुभूति मूल्य की स्थापना काव्य में सामाजिक दृष्टि से हितकर एवं कल्याणकारी होनी चाहिए। रिचर्ड का यह भी मत है कि काव्य में कवि के मनोवैज्ञानिक काव्य मूल्य की स्थापना या प्रतिष्ठा हेतु भाव उत्तेजक भाषा वांछनीय है। भाव उत्तेजक भाषा के विशिष्ट प्रयोग से ही उसके भीतर का परस्पर विरोधी आवेगों का सामंजस्य जो का जो अर्थात यथावत बना रहता है, उसमें मूल्यवान सौंदर्य अनुभूति संभव हो पाती है। रिचर्ड की दृष्टि में यही मनोवैज्ञानिक काव्य मूल्य है, ठीक है। अब जैसे मैंने कहा कि उन्होंने रिचर्ड काव्य अनुभूति और जीवन अनुभूति में कोई भेद नहीं करते। उनकी मुख्य जो चिंता थी कविता के संप्रेषण की क्षमता, कविता और पाठक पर विचार करते हुए पाठक पर कविता के जो संभावित प्रभाव की व्याख्या या उसका विश्लेषण किया है, रिचर्ड के अनुसार आलोचकों के दो आधार स्तंभ है। ये एक मूल्य का लेखा जैसे अकाउंट ऑफ वैल्यू, संप्रेषण का लेखा यानी मूल्य की सामान्य परिभाषा इस तरह से की जाती है। मूल्य किसी वस्तु का या धर्म गुण जिसमें उसका परिष्करण या उसकी रुचि निहित हो, अर्थात कोई वस्तु यदि हमें रुचिकर प्रतीत होती है या पसंद आती है तो हमारे लिए मूल्यवान है। ऐसी रुचि या पसंदी का संबंध प्रथमतः अनुभूति से होता है और अंततः इच्छा तथा प्रवृत्ति, अर्थात किसी वस्तु की इच्छा हुई फिर उसे प्राप्त करने की प्रवृत्ति हुई तो वह हमारे लिए मूल्यवान है बन गई। तात्पर्य की मूल्य और अनुभूति पर्याय है, मूल्य और मूल्य की अनुभूति में कोई भेद नहीं है। यह मूल्य की मनोवैज्ञानिक धारणा है। इस आधार पर जिस मूल्य सिद्धांत का विकास हुआ है, उसे ही मनोवैज्ञानिक मूल्य सिद्धांत कहा है। ठीक है, अब उन्होंने जैसे मूल्य सिद्धांत के लिए आगे कहा है कि मानसिक जो प्रक्रिया है या कार्यशील है और और भय है या भय से बचने की जो कोशिश है, काव्यानुभूति की व्याख्या के क्रम में रिचर्ड पहले मानव मन की क्रिया एवं प्रक्रिया यानी प्रोसेस की व्याख्या करते हैं। उनके अनुसार मन आवेगों का जो इन इन प्रोसेस का तंत्र या सिस्टम है या आवेग की परिभाषित करते हुए वे कहते कि हमने आवेग इस प्रक्रिया को कहा है जिसमें कोई मानसिक घटना घटित होती है। उस प्रक्रिया का आरंभ होता है किसी उद्दीपन से और अपसान से किसी कार्य में, अर्थात आवेग मन की एक प्रकार या प्रकार की प्रक्रिया है जो किसी उद्दीपन से उत्पन्न होकर किसी कार्य में परिणाम हो जाती है। तात्पर्य आवेग की उत्पत्ति के लिए सर्वप्रथम उद्दीपन आवश्यक है। उद्दीपन से मानसिक प्रतिक्रिया होती है और वह मानसिक प्रतिक्रिया मात्र न रहकर कार्य रूप में परिणाम होती है। अब उद्दीपन यानी मानसिक प्रक्रिया, कार्यशर, उरोभय या भय से बचने की कोशिश, क्योंकि उद्दीपनों का क्रम है, क्रम भी अवरुद्ध नहीं होता, इसलिए आवेगों की जो उत्पत्ति भी कभी अवरुद्ध नहीं होती। इसलिए ज्ञानेंद्रियों की सहायता से जिस किसी पदार्थ का प्रत्यक्ष होता है वह उद्दीपन बनकर मन में आवेग की सृष्टि करता है। चेतन अवस्था में आवेगों की जो उत्पत्ति का क्रम लगातार चलता रहता है। द्वेष मूलक आवेगों को निवृत्ति मूलक आवेग माना जाता है, इच्छा मूलक आवेगों को प्रवृत्ति मूलक आवेग माना जाता है। द्वेष मूलक आवेगों को के निवृत्ति मूलक आवेग माना जाता है, इसलिए मनुष्य इच्छा की संतुष्टि के लिए जितना प्रयत्नशील रहता है उतना ही द्वेष की निवृत्ति के लिए भी, क्योंकि एक ही अनुभूति अनुकूल होती है और दूसरे की प्रतिकूल। रिचर्ड के मूल्य का संबंध इच्छाओं की संतुष्टि से है। आवेगों की परिणति कार्य में इच्छा करती है, किंतु आवेगों की अनेकता और भिन्नता के कारण अर्थ की प्राथमिकता का निर्धारण आसान नहीं होता। एक आवेग अपनी और जो अपनी ओर जो खींचता है और दूसरा भी अपनी ही और मान लीजिए कि आँखें किसी रूप माधुरी का पान करने में लीन है, तब कान कहीं से आती हुई प्रतिध्वनि को सुनकर उधर उन्मुख हो पड़ते हैं। अब इन दो उद्दीपनों से उत्पन्न दो भिन्न आवेगों को जो संघर्ष स्वाभाविक है, द्विधा है कि रूप माधुरी का पान करता रहे या अति ध्वनि की दिशा या संधान करे, या मन ऐसे संघर्षों से कहीं शायद ही कभी युक्त हो, आवेगों की लहरें लगातार उठती रहती है। यह संघर्ष तब तक जारी रहता है जब तक किसी कार्य विशेष के पक्ष में निर्णय न हो। किंतु एक निर्णय हुआ नहीं कि दूसरा उपस्थित प्रत्येक नई अनुभूति एक नए आवेग को जन्म देती है। इसलिए आवेगों का संघर्ष या हलचल लगातार जारी रहती है। हालाँकि कार्य उसका शांत होना ही है। उसका शांत न होने से मन को न चैन मिलता है न आराम। मन की सबसे काम्य स्थिति वह है जिसमें संघर्षरत सभी आवेग संतुष्ट होकर शांत हो जाए, किंतु ये संभव नहीं है। तब दूसरी काम्य स्थिति वह है जिसमें अधिकतम आवेग संतुष्ट हो और न्यूनतम आवेग कुंठित। कुछ आवेग तो अपने आप शांत हो जाते हैं, कुछ प्रबद्ध विरोधी आवेगों से दबा दिए जाते हैं और तदनंतर कुछ अनुप्रास शांत किए जाते हैं। जहाँ इन तीनों में कोई विकल्प संभव नहीं होता, वहाँ आवेग आजीवन जो कष्ट के कारण बनते हैं। मानसिक विक्षेप उसी का अन्यतम कारण है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि उद्दीपन के प्रति आवेगों की जो अनुप्रियता है उतनी सुसंगठित और तीव्र हो जो होती है कि क्षणिक अनुभूति में गुणों की अनुभूति समाहित सी प्रतीत होने लगती है। मैंने कहा था कि काव्य उस दुर्लभ जो सार्थक क्षण की उपलब्धि का सबसे बड़ा साधन है, क्योंकि कलाओं का उद्गम असाधारण व्यक्तियों के जीवन में ऐसे क्षणों से होता है जब अपनी अनुभूति पर उनका अधिकतम नियंत्रण तथा अधिकार होता है। उनकी विभिन्न क्रियाओं में सामंजस्य रहता है, साथ ही स्वाभाविक संकीर्णता और जो अस्त व्यस्त स्थान जटिल रूप में उत्पन्न शांति ले लेती है। कवि ऐसी सुसंगठित या सुव्यवस्थित जो संतुलित मनस्थितियों से उद्बुद्ध कला भावक की मनस्थितियों को उसी रंग में देती है और आवेगों के संघर्ष की विरति से भावक को परम शांति और विश्रांति की अनुभूति होती है। रिचर्ड की मूल्य धारणा संबंध इच्छाओं की संतुष्टि के साथ है, इसीलिए सबसे मूल्यवान वस्तु वह है जिसमें अधिकतम इच्छाओं की संतुष्टि हो। इस दृष्टि इच्छाओं में कोई भेद नहीं रह जाता, देवालय या मदिरालय जाने का महत्व समान हो जाता है। आवेगों का विश्रांत में है काव्य की मूल्यवता है। इस मूल्य की स्थापना के लिए रिचर्ड मनोविज्ञान की यह यात्रा पार करवाते हैं। मूल्यांकन अगर इसका किया जाए इस सिद्धांत का, तो कहा जाता है कि मूल्य सिद्धांत की समीक्षा करें तो अनेक विसंगतियाँ अनायास उठ खड़ी होती है। जिस मन पहला जिस मनोविज्ञान की नींव पर रिचर्ड अपने सिद्धांत की इमारत खड़े करते हैं वह बहुत कच्ची है। मनोविज्ञान की एकांगी मान्यता पर स्थायी और प्रतिष्ठित आलोचना सिद्धांत का निर्माण दुष्कर है। मानसिक अराजकता की स्थिति से संगठन की स्थिति में कैसे पहुँचते हैं इसकी कोई जानकारी नहीं है। तीसरा, आवेगों की संतुष्टि का जो प्रश्न उठकर रिचर्ड काव्य को मानसिक चिकित्सा का साधन प्रतिपादित कर रहे हैं। इस सौंदर्य मीमांसा का जो पूरा संबंध वस्तु के बदले परिणाम से है। आवेगों की शांति को काव्य का प्रयोजन मानकर रिचर्ड काव्य के अन्य प्रयोजनों को और खासकर रिचर्ड, खासकर आनंद को नकारते हैं। रिचर्ड की यह मान्यता केवल परंपरा विरुद्ध, शास्त्र विरुद्ध ही नहीं है, बल्कि अनुभव विरोध भी है। इनके सिद्धांत को स्वीकारने के बाद कविता का संरचनावाद विश्लेषण सर्वथा अनुपयोगी हो जाता है, फिर भी रिचर्ड यह विवेचन मनोविज्ञान की प्रक्रिया को विषेद करता है, इसलिए महत्वपूर्ण है। प्रिंसिपल लिटरेरी क्रिटिसिज्म के प्रकाशन 1924 के पाँचवें वर्षों बाद उन्नीस सौ उनतीस में जो प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म का प्रकाशन हुआ। प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म आलोचना का सिद्धांत ग्रंथ है। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म में उन सिद्धांतों का विनियोग है। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म की योजना भौतिक है। यह ग्रंथ अतिवादों से युक्त है और इसमें प्रतिवादित जो विचार या निष्कर्ष अधिक संतुलित है। वे संप्रेषण या संप्रेषकों के आलोचना का चरम लक्ष्य मानते हैं। इस ग्रंथ की रचना के पीछे न उद्देश्य रहे हैं। समसामयिक सांस्कृतिक स्थिति में अभिरुचि रखने वाले आलोचकों, दार्शनिकों, शिक्षकों, मनोवैज्ञानिकों या जिज्ञासुओं के लिए एक नए ढंग का सहलेखन प्रस्तुत करना है। उपयुक्त लोगों के एक नई प्रवृत्ति देना, काव्य को वे पसंद या पसंद क्यों करते हैं, क्षणिक प्रणालियों का एक ऐसा मार्ग प्रशस्त करना जो प्रचलित प्रणालियों से अधिक उपयुक्त हो। तात्पर्य सांस्कृतिक, वैचारिक तथा शैक्षणिक उद्देश्यों की सिद्धि के लिए इसकी रचना हुई है प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म की। ठीक है, ये रहा जो रिचर्ड का मूल्य संबंधी जो सिद्धांत है। धन्यवाद।